हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CTET Paper-2 के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है 17 जनवरी 2022 के ऑनलाइन एग्जाम में पूछे गए थे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। तीनों के ऊपर स्क्वायर रूट लगा हुआ है। पहला है 768। सबसे पहले हम इसके प्राइम फैक्टर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर 768, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर मैं इसको 2 से करूँ तो ये आएगा हमारा 384, अगेन 2 से करें तो 192, फिर 2 से हो रहा है 96, फिर 2 से हो रहा है 48, अगेन 2 से 24, फिर 2 से 12, फिर 2 से 6 और फिर 2 से लास्ट में हमारा 3 से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर 1 2 3 4 पेयर बन रहे हैं 2 के, ठीक है। तो हमारे पास जो है अंडर रूट 768 जो है उसको लिख सकते हैं कितना, हर पेयर में से एक नंबर लेंगे, 2 2 2 और 2, चारों को गुना करा 16 आया, 16 रूट में 3, क्योंकि 3 का कोई पेयर नहीं बन रहा है। अब निकाल लेते हैं 3267 के। तो इसको हम करेंगे, सबसे पहले हम इसको करते हैं किससे, 2 से, 2 से तो हो नहीं रहा ये, 3 से करते हैं। तो 3 से करेंगे तो ये हमारे पास आएगा 1, फिर 2 तो होता नहीं है, 0 हो जाएगा। 26 से पहले आता है 24 8 पर, फिर 2 गया 9, ठीक है। अगेन 3 से करा तो हमारा 3 3 ज़ा 9, 3 6 ज़ा 18 और 3 3 ज़ा 9, फिर 3 से हो रहा है 121, अब ये 11 से होगा, ठीक है। लास्ट में हमारे पास 1 बचा, तो यहाँ पर एक 3 का और एक 11 का पेयर बन रहा है। तो हमारे पास अंडर रूट 3267 है, इसको लिख सकते हैं 3 और 11 33 रूट 3, ये लिख सकते हैं। और 144 जो है 12 का होता है, तो हमारे पास जो आएगा 16 root three into thirty three root three divided by twelve हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास ऊपर है root three into root three, अगर रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं वो 3 हो जाएगा। तो 16 into thirty three into three upon में 12, ठीक है। चार तिया बारह, चार चौक सोलह, तीन से एक कट गया। अब इनको अगर मल्टीप्लाई करें, चार तिया बारह, एक हासिल बारह और एक तेरह, एक सौ बत्तीस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, यहाँ पर हमें x और y की वैल्यू दे रखी है, ठीक है, और हमें x माइनस वाई की पावर माइनस वन प्लस x की पावर माइनस वन माइनस वाई की पावर माइनस वन और होल पावर क्या है इसकी माइनस वन है, इसको सॉल्व करके बताना है इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है।
तो यहाँ पर हम x की वैल्यू पुट करते हैं, तो x हमारा माइनस टू बाई थ्री, तो माइनस का टू बाई थ्री हो गया, माइनस और y दे रखा है माइनस का थ्री बाई फोर, ठीक है, इस पूरे की पावर माइनस वन है, प्लस यहाँ पर भी लिख देते हैं। अब यहाँ पर है माइन एक्स की पावर माइनस वन है, ठीक है, सबसे पहले एक्स की वैल्यू यहाँ रखेंगे हम, तो ये है माइनस का टू अपॉन में थ्री, इसकी power minus one, minus y की पावर जो है माइनस थ्री बाई फोर है, इसकी पावर भी माइनस वन है और इस पूरे की पावर भी माइनस का वन है, ठीक है। तो इसको अगर मैं सॉल्व करूँ थोड़ा तो माइनस का टू बाई थ्री प्लस का थ्री बाई फोर हो जाएगा और पावर माइनस वन प्लस, अब पावर यहाँ पर माइनस वन है और माइनस हटाना हो तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, तीन ऊपर पहुँच जाएगा, दो नीचे आ जाएगा, माइनस हम ऊपर ही लगा लेते हैं, ठीक है, और पावर प्लस में हो जाएगी। ऐसे इसको करेंगे तो माइनस माइनस तो ये प्लस हो जाएगा, फोर ऊपर आ जाएगा, थ्री नीचे आ जाएगा और पावर माइनस का वन। अब इसको अगर मैं एलसीएम लेके सॉल्व करूँ तो बारह आएगा, माइनस आठ और ये नौ, इसकी पावर माइनस वन। ऐसे यहाँ पर एलसीएम लूँगा तो छः माइनस का नौ और प्लस का आठ, पावर हो जाएगी माइनस का वन, एक बटे बारह की पावर माइनस एक प्लस एक माइनस एक बटे छः की पावर माइनस वन। अब यहाँ पर भी पावर माइनस वन है तो इसको प्लस करेंगे तो ये बारह बटे एक हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा माइनस का छः बटे एक। तो बारह में से छः गए, हमारे पास आया आंसर सिक्स। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, ए की वैल्यू दे रखी है तीन सौ साठ और बी की दे रखी है नौ सौ। हमें बोला है कि ए और बी का एलसीएम डिवाइडेड बाय ए और बी का एचसीएफ। तो सबसे पहले ए और बी का एलसीएम निकाल लेते हैं हम, तो उसके लिए हम इसको इस फॉर्म में लिख लेते हैं तीन सौ साठ और ये नौ सौ, ठीक है। दो से करेंगे तो one eight zero four five zero हो जाएगा। अगेन टू से करा तो नाइन्टी हो जाएगा, ये टू ट्वेंटी फाइव, फिर दो से हो रहा है ये तो ये पैंतालीस और ये टू टू फाइव। अब ये तीन से करेंगे तो ये तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, फिर तीन से हो रहा है तो ये हो जाएगा हमारा पाँच दो और पाँच। अब ये पाँच से हो रहा है एक और ये पाँच और ये पाँच से किया तो एक और एक। अब एलसीएम जो होगा हमारा ए और बी का, ठीक है, वो क्या होगा, इन सब का multiply, two into two into two, three into three into five into five, इन सबको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा अठारह सौ। ये हमारा एलसीएम हो गया, ठीक है, अठारह सौ हमारा एलसीएम हो गया। अब एचसीएफ कैसे निकालते हैं, हमें देखना है वो नंबर जो दोनों से डिवाइड हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये दो इन दोनों से डिवाइड हो रहा था, ये वाला दो भी 180 से और 450 से डिवाइड हो रहा है। अब ये दो तो दोनों से डिवाइड नहीं हो रहा तो ये नहीं लेंगे। अब ये तीन जो है 45 से और 225 से डिवाइड हो रहा है, यहाँ पर भी तीन इससे और इससे डिवाइड हो रहा है और पाँच भी इन दोनों से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो एच सी एफ जो होगा ए और बी का वो क्या होगा, इनका multiply two into two three into three into five, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो 180 आएगा। अब दोनों को हमें डिवाइड करना है, एक सौ अठारह सौ और एक सौ अस्सी, ये आएगा हमारा दस। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर चौथा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पर बोला है कि एक छः डिजिट वाला नंबर है four three X eight two Y, और ये जो है सेवेंटी टू से डिवाइड हो रहा है। अब सेवेंटी टू से हो रहा है तो ये नाइन से भी हो रहा होगा और एट से भी हो रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम एट का डिविजिबिलिटी रूल देखते हैं, वो क्या होता है। लास्ट के अगर ये तीन डिजिट आठ से डिवाइड हो रहे हैं तो ये पूरा नंबर जो है आठ से डिवाइड होगा। तो आठ दो और वाई, इसको अगर मैं आठ से डिवाइड करूं, आठ एकम आठ, ये ज़ीरो हो गया। अब यहाँ पर जो है कितना है दो, दो तो होगा नहीं, एक ज़ीरो आएगा। अब y की वैल्यू में क्या रखूं कि ये आठ से भाग हो जाए। आठ के पहाड़े में चौबीस आता है तो यहाँ पर चार आना पड़ेगा, ठीक है। तब जाके आठ तिया चौबीस से कटेगा। तो y की वैल्यू तो हमें पता लग गई क्या होगी, चार होगी। Y चार हो गया। अब नौ का डिविजिबिलिटी रूल निकालते हैं। यहाँ पर हमारे पास y की वैल्यू चार आ गई। अब इन सबको हम प्लस करके देखते हैं, three plus x plus eight plus two plus four, इन सबको अगर ऐड करूँगा मैं तो मेरे पास कौन सा नंबर बन रहा है, ये बनेगा इक्कीस जमा एक्स। अब नौ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है कि इनको प्लस करने के बाद वो नंबर आना चाहिए जो नौ के टेबल में होता है, मतलब कि या तो नौ हो, अठारह हो, सत्ताईस हो, छत्तीस हो, इस तरीके से। तो देखिए इक्कीस है तो इक्कीस के बाद जो आएगा सत्ताईस आता है। तो सत्ताईस बनाने के लिए मुझे x की वैल्यू क्या रखनी पड़ेगी, छः रखनी पड़ेगी। तो x आ जाएगा हमारा छः। अब हमें x भी पता लग गया और y भी पता लग गया। हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, टू एक्स माइनस वाई की। तो two into six minus four, बारह में से चार गए, आठ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसको सॉल्व करना है। अब देखिए कोई भी फ्रैक्शन की पावर अगर माइनस में है, मतलब a अपॉन बी की पावर माइनस एन है, तो माइनस हटाने के लिए मुझे करना पड़ेगा, इसका रेसिप्रोकल b ऊपर और a नीचे और पावर प्लस में हो जाएगी। तो यही रूल हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब तीन बट्टे चार की पावर माइनस तीन है तो ये हो जाएगा चार ऊपर तीन नीचे और पावर प्लस में। ऐसे ही ये तो प्लस में ऑलरेडी है ही, ठीक है। डिवाइड, अब थ्री की पावर माइनस टू है तो इसको अगर करना चाहें तो वन अपॉन में थ्री की पावर टू लिख सकते हैं इसको। ऐसे ही नीचे करेंगे टू बाय थ्री की पावर टू इंटू थ्री ऊपर हो जाएगा, फोर नीचे और ये प्लस का थ्री, ठीक है। अब इसको थोड़ा सेपरेट कर लेते हैं, चार की पावर तीन, तीन की पावर तीन, तीन की पावर दो, आठ की पावर दो, और ये इंटू हो जाएगा और ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। डिवाइड से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन की पावर दो ऊपर और एक नीचे आ जाएगा। नीचे यहाँ पर दो की पावर दो, तीन की पावर दो, तीन की पावर तीन और चार की पावर तीन। अब इसको कैंसिल कर लेते हैं, इससे काटेंगे तो ये एक बचा, यहाँ से एक और कट जाएगा तो यहाँ पावर वन बचेगा, ठीक है। ऐसे इसको काटेंगे तो यहाँ पावर वन बचा, यहाँ बचेगा चार की पावर तीन है तो four into four into four into three बचा, और यहाँ नीचे बचा एट इंटू एट, नीचे क्या बचेगा टू इंटू टू और थ्री, और नीचे बचेगा four into four into four. इसको कैंसिल करेंगे तो हमारे पास ये दो आ गया, ये एक, फिर इसको काटेंगे तो ये एक और दो, और ये पूरा कट के तीन बचेगा, ठीक है। ऐसे ही इसको काटा तो ये चार हो गया। अब हमारे पास बचा क्या क्या लिख लेते हैं, तीन बटे एक बचा और नीचे बचा तीन बटे सोलह, तीन से तीन कटा, सोलह ऊपर चला जाएगा तो इसका आंसर आएगा हमारा सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें बताना है इसमें से कौन सा इसका एक फैक्टर होगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए ट्वेंटी फाइव है, इसको लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव एक्स प्लस वाई इस पूरे का होल स्क्वायर। ऐसी छत्तीस जो है इसको मैं छः का स्क्वायर लिख सकता हूँ, तो six x minus two y का होल स्क्वायर। अब हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है a square minus b square, जो कि इक्वल होता है ए प्लस बी के और ए माइनस बी के, ठीक है। तो ये वाली आइडेंटिटी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है। ए की जगह हमारे पास ये हो गया और बी की जगह हमारे पास ये हो गया। तो पहले दोनों को प्लस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आएगा five x plus y plus six x minus two y, ठीक है। दूसरा जो होगा five x plus y minus six x minus two y, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूँ five x plus five y plus six x minus twelve y, five x plus five y minus six x minus minus plus हो जाएगा बारह वाई। अब यहाँ पर x की टर्म एक ये है, एक ये है, तो ये तो ग्यारह हो जाएगा और पाँच माइनस बारह तो माइनस का सेवन वाई, यहाँ पर फाइव एक्स और माइनस एक्स तो ये हो जाएगा माइनस का एक्स प्लस बारह और पाँच सत्रह वाई। अब इनमें से ऑप्शन में देख लेते हैं कौन सा है। तो ऑप्शन में जो हमारे पास है वह है सेवनटीन वाई माइनस एक्स।
जो कि है सेवनटीन वाई माइनस एक्स ये वाला, ठीक है। तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हमें बताना है ये किसके बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक्स स्क्वायर माइनस फोर को अगर लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं एक्स माइनस टू और एक्स प्लस टू, ठीक है, और x square minus three x plus two है। इसके अगर हम फैक्टर करें x square minus two x minus x plus two, तो एक्स कॉमन लेंगे, एक्स माइनस टू हो जाएगा, minus one common, x minus two, तो फैक्टर होगा एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू, ठीक है। इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब ऊपर जो क्वेश्चन दे रखा है उस हिसाब से लिखेंगे तो x minus two, x plus two, x minus one, x plus one, denominator में आ जाएगा हमारा x minus one, x minus two और x plus two. X plus two से ये कैंसिल, एक्स माइनस टू से ये कैंसिल और इससे ये कैंसिल, बचा क्या हमारे पास एक्स प्लस का वन। तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर हमें इसको सॉल्व करना है और बाद में वैल्यू निकालनी है फाइव एक्स प्लस सिक्स की। तो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं सबसे पहले हम, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको पहले लिख लेते हैं five x minus, bracket open करूँगा तो ये सिक्स एक्स हो जाएगा, minus six into one by thirty is equal to x plus one upon में थ्री। छः से काटेंगे तो ये पाँच हो जाएगा, ठीक है। यह आया हमारा माइनस का एक्स माइनस का एक बट्टे पाँच बराबर एक्स प्लस वन अपॉन में थ्री। एलसीएम लेंगे तो ये five minus five x minus one x plus one upon में थ्री, क्रॉस मल्टीप्लाई, तीन से करेंगे minus five x minus one और पाँच से करा एक्स प्लस वन, माइनस का पंद्रह एक्स माइनस का तीन, five x plus five. X वाली टर्म को सेपरेट कर लेते हैं तो पंद्रह x minus five x five plus three, ठीक है। तो हमारे पास क्या आया, माइनस का twenty x is equal to eight, तो एक्स की वैल्यू होगी eight by twenty minus twenty, इसको कैंसिल करेंगे तो आएगा हमारा कितना, दो बटे में पाँच माइनस का, ठीक है। एक्स की वैल्यू हो गई, हमें निकालनी है value five x plus six की, तो five into minus two by five plus six, पाँच से पाँच कटा, माइनस का दो और छः, ये हो जाएगा वैल्यू चार। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारे पास, हमें क्या बोला है, what is the constant term in the following product. Constant term बतानी है कौन सी होगी। तो ब्रैकेट अगर हम ओपन करेंगे, सबसे पहले टू एक्स स्क्वायर को इस पूरे से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू एक्स स्क्वायर को इंटू करना है सेवन बाय एक्स से, फिर minus two x square into x, फिर माइनस थ्री एक्स से करेंगे तो माइनस का three x into seven by x और ये प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा जब इसको हम एक्स से करेंगे तो, ठीक है। फिर उसके बाद माइनस नाइन बाई एक्स को करेंगे, माइनस का nine by x into seven by x और plus nine by x into x. अब देखिए हमें चाहिए सिर्फ कांस्टेंट टर्म, अगर इसको हमें सॉल्व करूँ तो ये आएगा हमारा चौदह एक्स, ये आएगा टू एक्स क्यूब, यहाँ एक्स एक्स कट जाएगा, माइनस का इक्कीस प्लस थ्री एक्स स्क्वायर है और ये हो जाएगा हमारा माइनस का छः निम तिरसठ एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स एक्स कैंसिल, प्लस का नाइन, ठीक है। एक तो माइनस का इक्कीस और प्लस का नाइन, ये कांस्टेंट टर्म है, दोनों को अगर प्लस करूँ तो कितना आ जाएगा ये हमारा, इसको अगर हम सॉल्व करें तो ये आएगा हमारा माइनस का बारह। अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बोला गया है किसी वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर पंद्रह प्रतिशत की छूट देकर बेचने पर एक दुकानदार को उन्नीस प्रतिशत लाभ प्राप्त होता है, तो वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले सेलिंग प्राइस, कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस, तीनों चीज़ की बात हो रही है, ठीक है। अब उसने बोला है कि किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद उसको उन्नीस प्रतिशत का लाभ होता है। मतलब जो सेलिंग प्राइस होगी, माना कि कॉस्ट प्राइस हमारे पास सौ थी तो सेलिंग प्राइस जो होगी एक सौ उन्नीस होनी चाहिए, ठीक है, उन्नीस परसेंट ज़्यादा, ठीक है। तो हमें बताना है मार्क प्राइस क्या होगा। मार्क प्राइस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो मार्क प्राइस निकलेगा वो निकलेगा हमारा सेलिंग प्राइस इंटू हंड्रेड अपॉन में, अब उसे हो रहा है कितना डिस्काउंट दिया उसने पंद्रह परसेंट डिस्काउंट दिया मतलब हंड्रेड माइनस पंद्रह करेंगे तो एट्टी फाइव हो गया, ठीक है। तो one one nine into hundred upon में एट्टी फाइव, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, पाँच से काटा ये एक और ये आएगा हमारा सात, बीस, सत्रह एकम सत्रह और ये सात, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा एक सौ चालीस, ठीक है। तो मार्क प्राइस हमारा एक सौ चालीस हो गया, ठीक है। अब पूछा क्या था, वस्तु का जो अंकित मूल्य है, मार्क प्राइस जो है, क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस से कितने प्रतिशत अधिक है। अब देखिए सौ है और ये एक सौ चालीस है, तो कितने प्रतिशत अधिक हो गया, चालीस प्रतिशत अधिक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला है, इसमें बोला गया है एफ, वी और E represent the number of faces, number of vertices and number of edges, ठीक है। और आगे बोला है respectively of the pyramid whose base are pentagonal. Pentagonal base का एक पिरामिड है, ठीक है। तो हमें ये पता है कि पेंटागोनल पिरामिड जो है उसमें फेसेस कितने होते हैं, छः होते हैं, एजेस होती हैं दस और वर्टिसेस होती हैं सिक्स, ठीक है। हमें बोला है कि वैल्यू निकालनी है two V minus three F plus E की।
तो वी हमारा सिक्स है, एफ हमारे पास छः है और एजेस हमारे पास दस है। तो बारह, अठारह और दस, ये हो जाएगा बाईस माइनस अठारह, हमारा वैल्यू आ गई चार, इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है length of a diagonal of a rhombus. Rhombus की जो डायगोनल का लेंथ है एक चौबीस है, एक सत्तर है। What is the length of the sides of a rhombus. तो एक रोम्बस जो है उसकी चारों साइड जो है वो इक्वल होती है। ठीक है, ए बी सी डी, और इसके डायगोनल हमें दे रखे हैं, एक चौबीस है और एक सत्तर है, और इसका डायगोनल जो है इक्वल पॉइंट पे बाइसेक्ट करते हैं। मतलब अगर हमारा बी डी चौबीस था तो ये आधे आधे पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा बारह सेंटीमीटर। और ए सी अगर हमारा सत्तर था तो ये जो है हमारा ए ओ हो जाएगा हमारा पैंतीस ये और पैंतीस ये, बारह ये था तो बारह ऊपर होगा। ठीक है, अब ये जो बनेगा ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल बनता है। ठीक है, नाइन्टी डिग्री पर बाइसेक्ट करता है। तो पाइथागोरस थ्योरम से मैं ये ए और बी निकाल सकता हूँ, जिसको मैंने एक्स ले लिया है। तो हमारे पास ए बी का स्क्वायर जो है वो आएगा बारह का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी थर्टी फाइव का स्क्वायर, वन फोर्टी फोर प्लस ये हो जाएगा हमारा बारह सौ पच्चीस। इसको अगर मैं जोड़ूँ तो ये कितना हो जाएगा नौ छः और ये हो जाएगा तीन और एक, ए और बी, ये हो जाएगा स्क्वायर रूट। तो ये होता है हमारा स्क्वायर रूट किसका, थर्टी सेवन का। तो ए बी हमारा आ गया थर्टी सेवन। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें बोला गया interior angle of a regular polygon. कोई रेगुलर पॉलीगन है जिसके इंटीरियर एंगल जो है वो एक्सटीरियर एंगल से एक सौ आठ डिग्री ज़्यादा है। ठीक है, ये है। अब हमें क्या बोला है, नंबर ऑफ साइड बतानी है उस पॉलीगन की क्या होगी। अब देखिए कोई भी एग्जांपल ले लूँ, जैसे अगर मैं क्वाड्रिलेटरल ले लेता हूँ, ठीक है, ये हमारा इसका एक्सटीरियर एंगल हो जाएंगे, ठीक है, ये हमारे हो गए इसके एक्सटीरियर एंगल, और नीचे अंदर वाली हो गए इंटीरियर एंगल। ठीक है, दोनों में रिलेशन क्या दे रखा है, जैसे मैंने लिया है ए और बी की बात कर रहा हूँ। ठीक है, इसमें यह बोला है कि जो अंदर वाला एंगल है वो एक सौ आठ डिग्री ज़्यादा है बाहर वाले से। ठीक है, माना कि ए हमारा एक्स है तो बी जो होगा एक्स प्लस एक सौ आठ डिग्री का है। ठीक है, अब ये देखिए आपको दिख रहे होंगे ए और बी लीनियर पेयर है, तो ए प्लस बी जो है वो एक सौ अस्सी डिग्री के इक्वल होने चाहिए। तो x plus x plus one zero eight is equal to one eighty, तो ये जाएगा टू एक्स बराबर एक सौ अस्सी माइनस एक सौ आठ, ये हो गया बहत्तर, तो x की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स।
मतलब ए अगर हमारा 36 डिग्री है तो बी कितना हो जाएगा, 36 जमा 108, 144 डिग्री। ठीक है, इंटीरियर एंगल हो गया 144 और एक्सटीरियर हो गया 36 डिग्री। अब पूछा क्या है, नंबर ऑफ साइड पूछा है, तो नंबर ऑफ साइड निकालने का तरीका है, देखिए एक्सटीरियर बाहर वाले एंगल का जो है सम हमेशा 360 डिग्री होता है। ठीक है, उसको डिवाइड कर देंगे, जो एक है, एक हमारा 36 है तो 36 से डिवाइड करा तो आ गया 10, तो नंबर ऑफ साइड हो गई इसकी 10। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, यहाँ पे दो ट्राइंगल है, एक ट्राइंगल हमारे पास है ए बी सी और दूसरा ट्राइंगल है डी ई और एफ। ये बोला है कि ए बी जो है डी के बराबर है, ए बी जो है डी ई के बराबर है, ए सी जो है ई एफ के बराबर है, बी सी जो है वो हमारा डी एफ के बराबर है। तो बताना है कौन सा रूल इसमें अप्लाई होगा। तो triangle A B C congruent होगा किसके, अब देखिए ए जो है यहाँ पर ये वन एक लाइन कट करी है हम हमने यहाँ पर इस लाइन पे, तो ये जा रहा है 3 की तरफ, ए से बी, बी से सी। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा एफ से डी, डी से ई, ट्राइंगल एफ डी ई, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्राइंगल डी एफ डी ई है तो एफ डी ई हमारा ये वाला हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है हमारे पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, तो यहाँ पर हमने ए बी सी एक ट्राइंगल ड्रॉ कर लिया, बी और सी, और बी और सी का एंगल बाइसेक्टर जो है वो मीट कर रहा है पी पॉइंट पर। एंगल बाइसेक्टर हमारे इस तरीके से, अगर इस बी को बराबर हिस्सों में बांटें और सी को बराबर हिस्सों में बांटें तो ये जो लाइन है वो पी पे कट कर रही है। ठीक है, हमें ये वाला एंगल बी पी सी जो है वो 102 डिग्री दे रखा है, तो पूछा है ए कितना होगा। ठीक है, तो इसको हम कैसे करेंगे, देखिए अगर हमारे पास इस तरीके से दे रखा है ए बी सी, ये एंगल बाइसेक्टर है पी, ठीक है, इसको मैंने एक्स ले लिया। अगर हमें एक्स निकालना होता तो हम कैसे निकालते, 90 डिग्री प्लस एंगल ए का हाफ। ठीक है, अब हमें यहाँ पर ये तो दे ही रखा है एंगल बाइसेक्टर 102 डिग्री, 102 डिग्री दे रखा है, 90 प्लस एंगल ए हमें निकालना है, ए बाई टू हो गया। इसको सॉल्व करेंगे तो एंगल ए बाई टू, एक सौ दो में से नब्बे गए तो ये होगा एक बारह और दो मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एंगल ए बराबर हो जाएगा 24 डिग्री।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें क्या बोला गया है, the sum of the mean, median and mode of the data. हमें यहाँ पर इनका मीन, मीडियन और मॉड का सम बताना है क्या होगा। तो सबसे पहले हम इसको अरेंज कर लेते हैं। तो सबसे छोटा हमारे पास नौ है, फिर ग्यारह, फिर चौदह, फिर सत्रह, फिर उन्नीस, फिर तेईस, अट्ठाईस, तीस यहाँ पर दो बार है, पैंतीस एक बार है, छत्तीस और अड़तालीस। ठीक है, तो टोटल यहाँ पर जो नंबर है वो बारह है। ठीक है, अब सबसे पहले अगर मैं मॉड ही निकालूँ तो मॉड होता है वो नंबर जो सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, तीस हो गया। मीडियन होता है जो बीच में होता है, अब बारह हैं तो यहाँ पर मीडियन दो होंगे, एक होगा हमारा तेईस और अट्ठाईस, तो दो होते हैं तो दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड करना पड़ता है, तो ये हो जाएगा हमारा fifty one by two, cancel करा ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव हो गया। और मीन जो होता है इन सब का सम, पहले इन सबको अगर हम जोड़ेंगे तो हमारा तीन सौ आएगा और डिवाइड कर देंगे बारह से, इसको काटा तो ये पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, अब पूछा है तीनों का सम, मीन का, मीडियन का, मॉड का, तो तीस जमा पच्चीस पॉइंट पाँच और जमा पच्चीस, इसको जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, एट्टी पॉइंट फाइव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, इसमें क्या बोला गया है, एक बक्से में कार्ड रखे हुए हैं जिस पे संख्या इकतीस से लेकर सत्तर तक लिखी हुई है। ठीक है, एक कार्ड पे एक संख्या लिखी है, बक्से के अंदर बिना देखे एक कार्ड निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता होगी कि निकाले गए कार्ड पर एक संख्या अभाज्य संख्या नहीं हो, नॉट अ प्राइम नंबर. ठीक है, तो सबसे पहले इकतीस से लेकर सत्तर तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, सबसे पहला होता है हमारा इकतीस ही होता है। ठीक है, उसके बाद हमारा होता है thirty seven, forty one, forty three, forty seven, fifty three, fifty nine और सिक्सटी वन और सिक्सटी सेवन, ये प्राइम नंबर है। तो प्राइम नंबर कितने हैं यहाँ पर, प्राइम नंबर्स हैं यहाँ पर नाइन। तो नॉट प्राइम कितने होंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए टोटल जो है, टोटल कार्ड्स जो है वो कितने हैं, उसको निकालने का तरीका क्या है, सबसे लास्ट हमारा सत्तर है, सत्तर में से इकतीस से पहले कितने हैं, तीस कम कर दिए तो चालीस हो गए, टोटल कार्ड चालीस है, तो नॉट प्राइम हो गए चालीस माइनस नौ, ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी और थर्टी वन। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी जो होगी नॉट प्राइम की, प्राइम नंबर नहीं होने की, इकतीस बटे चालीस, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया इकतीस बटे चालीस। अगला क्वेश्चन है अठारवा, इसमें बोला है a wire is the shape of a circle are of area 154 centimetre square. एक सर्कुलर वायर है, वायर सर्कल बनाई गई एक वायर से, इसका एरिया दे रखा है, तो पाई आर स्क्वायर जो है वो एक सौ चौवन है। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करके पहले आर निकाल लेते हैं।
तो आर स्क्वायर जो आएगा one fifty four into seven ऊपर बाईस नीचे, ग्यारह दूनी बाईस, ये चौदह और ये काटा सात, तो आर स्क्वायर जो आ गया फोर्टी नाइन, तो आर आएगा हमारा सेवन, रेडियस सात हो गया, ठीक है, इस सर्कल का रेडियस सात हो गया। अब इस वायर को बेंड करके स्क्वायर बनाया, तो वायर की लेंथ निकालने के लिए इसका पैरामीटर निकाल लेता हूँ, जो कि होता है टू पाई आर. तो two into twenty two by seven into radius सात है, इसको काटा तो चवालीस सेंटीमीटर जो है उस वायर की लेंथ होगी, ठीक है, वायर की लेंथ ही हो गई। अब इसी वायर से एक स्क्वायर बनाया है, स्क्वायर की तो चारों साइड इक्वल होती है, ठीक है, तो एक साइड कितनी होगी ग्यारह सेंटीमीटर की, ग्यारह सेंटीमीटर, तो एरिया कितना हो जाएगा इसका, एरिया होगा ग्यारह गुना ग्यारह, one twenty one centimetre square, option number चौथा। नेक्स्ट है नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, the length breadth and height of a cuboidal box. एक क्यूबॉइडल बॉक्स है, उसकी लेंथ ब्रेथ और हाइट का जो रेशो है वो दे रखा है। तो लेंथ हमने ले ली सिक्स एक्स, ब्रेथ जो है फोर एक्स और हाइट जो है वो थ्री एक्स हो गई। वॉल्यूम होता है L into B into H, चार हज़ार छः सौ आठ। तो लेंथ हमारा six x, four x, three x, four six zero eight, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, अगर तीन एक्स है तो एक्स क्यूब, और जो नंबर है छः चार और तीन उधर जाके डिवाइड हो जाएंगे। फोर सिक्स ज़ीरो एट को सिक्स से, फोर से और थ्री से, तीन से काटेंगे तो ये आएगा वन फाइव थ्री सिक्स, चार से काटा चार दो चार तिया बारह, तीन गया चार अट्ठे बत्तीस, चार चौक सोलह, छः से काटा छः छः छत्तीस, छः चौक चौबीस। तो एक्स क्यूब जो है सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर जो है किसका क्यूब होता है, ये होता है हमारा चार का, ठीक है। फोर का होता है एक्स की वैल्यू तो चार हो गई। अब एक्स की वैल्यू चार है तो हमारा जो लेंथ है वो कितना होगा, six into four twenty four, breadth जो है four into four sixteen, height जो है थ्री इंटू फोर ट्वेल्व। पूछा क्या है, लेटरल सरफेस एरिया। तो लेटरल सरफेस एरिया जो होता है वो होता है two into L plus B into H. तो टू इंटू एल कितना है चौबीस, बी सोलह, एच बारह। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा नौ सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है volume of a right circular cylinder. एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, उसका वॉल्यूम हमें दे रखा है और इसकी हाइट जो है वो चौदह सेंटीमीटर है, ठीक है। वॉल्यूम होता है pi r square h three ninety six, तो twenty two by seven into r हमें नहीं पता, एच कितना है फोर्टीन है, थ्री नाइन्टी सिक्स, सात से काटा ये दो, तो आर स्क्वायर आ गया थ्री नाइन्टी सिक्स अपॉन में twenty two into two, one ninety eight, दो वन आठ और ये आ गया हमारा नाइन। तो आर की वैल्यू तो तीन हो जाएगी क्योंकि नाइन जो है तीन का स्क्वायर स्क्वायर होता है। पूछा क्या है इसमें, कर्व्ड सरफेस एरिया। तो कर्व्ड सरफेस एरिया जो है इसका वो होता है two pi R H. Two into twenty two by seven, radius कितना है तीन है, हाइट चौदह है। इसको काट देंगे दो, इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा दो सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका करेक्ट आंसर। तो ये थे हमारे पेपर टू में पूछे गए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.